हाई गाईज आप देख सकते हैं इस वक्त मैं आल इंडिया फाइन आट्स अंटार्फ ससाइटी के भाहर खड़ी हूं और यहां पर एक एग्जिबिशन है सागा के नाम से अग्णी ढूंग्मि ओषिधियो पार्णी और वरे खेक जरूक में इसो अग्ण स्कीं उख तो अबाएं ह।ो विचकरिवाण यहां वर्सृबिशों फिर्विशन घसंडिा हे सबुझा का मैं आपको इस exhibition के बारे भी डीटेल में बताती हूँ इस exhibition में 24 लोगों ने participate किया है और सबका आप देखें तो different style of work है in fact I am enjoying every bit of it every day in this exhibition मैं सबसे कुछ ने कुछ सीख रही हूँ आपके पस इतना कुछ है जिन्दगी में सीखने को अगर आप उसमें excel करना चाहते हैं तो चलिए में इंट्री की तरफ चलते हैं तो गालरी आक्षली में ये एंट्री दोर है और गालरी यहां से start है तो यह एक आर्टिस्ट है हर्लीन संदू जो की pen on paper करते हैं तो आप देख सकते हैं what a beautiful drawing she's got and this is an artist जिनका नाम निर्जा है और आप इनकी पेंटिंग्स देख सकते हैं how beautiful and colorful and then ये भी उनी की पेंटिंग्स है and then there is another artist भारतिया यार उनकी ये पेंटिंग्स है actually आप देखिए तो सबकी अपनी एक style है और सबका अपना एक you know strength है जिस पे वो सभी काम कर रहे है all of them are so beautiful येक आर्टिस है जो basically photographer है and he does the life photography lifeographer, he calls him lifeographer so this is the first time I heard कि कोई lifeographer नाम का कोई होता है so this is what his work is all about पिछे साब देख सकते हैं, bulbs है and wherever he wanted to highlight वो बल उस जगे प्लेस्ट है there is another artist her name is Garma so this is a very unique piece that she's created and these are my paintings I basically work on expressions मेरी सभी पेंटिंग्स में मैंने एक्ष्रेशन पर पर किया है तो मेरा जो मोटिफ था को तियार करने में वो ये ही था कि मैं अलग अलग बग अलग अलग जगे से अलग अलग ताइप की विमन को पोट्रेट कर पाऊं with different kind of emotions and कहीं न कहीं वो सारे emotions शायद मेरी ही जिंदगी का हिस्सा है so for example this one over here मैं ये दिखाना चाहती हो कि एक राजस्थानी गाउं में पली बड़ी एक औरत और ऐसा नहीं है वो दुखी है आप उसके expression से देखे तो वो बहुत खुश है अपने circumstances में and she is happy आप देख सकते हैं कितने beautifully dressed है she loves life and she loves whatever is around her and वो बहुत content अपनी life से इस painting के अंदर मैं पोट्रेट कर रही हूं that ये अपने lover को miss कर रही है and probably कई सालों से नहीं मिल लिये और ये उनको याद करके ये उदास emotions के साथ यहां खड़ी है this one over here यहां पर मैं पोट्रेट करना चाहती हूं कि एक असमंजस की स्थिती है एक emotion जहां वो confident नहीं है वो बहुत कुछ सोच रही उसके दिमाग में बहुत सारे विचाड चल रहे हैं और वो शायद कोई decision-making life में अभी कर नहीं पा रही है so this is what I wanted to portray and of course आप ये बहुत क्लेरी समझ सकते है इसके अंदर मैं ने पोट्रे किया है एक mother के nurturing element को जैसे कि आप देखे वो बहुत ही प्यार से अपने वोम में हाथ रखी हुए and she is trying to feel and this is another artist which does her mosaic work and this is and this in fact there's an artist Richa जो की ट्रावल करती and then she paints wherever she goes and very interesting pieces of work here so यहाँ पर there is an artist Parsh Gupta who's actually based in UK and उन्होंने अपना कोर्स भी UK से किया है so आप उनका हाथ साफ देख सकते है उनका जो पेंटिंग्स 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 that is actually very much western and very beautiful to look at and then there is another artist over here and इनकी बीआप पेंटिंग्स देखें I think she has lot of experience अर्चना इनका नाम है and you can see कितने beautiful emotions है यह एक आर्टिस्ट है Richa, Richa Shravastav and इनके सारे works जो हैं and last but not the least and यह एक आर्टिस्ट है जिनका नाम है Priyanka और यह उनकी पेंटिंग्स है तो guys जब तक आप यह वीडियो देखें हो सकता हो यह exhibition over हो गई हो अगर आप मेरे Facebook page को follow करते हैं तो आपको इसके बारे में जरूर पता होगा आपको जरूर पता होगा कि यह सागा exhibition 10th to 16th में के बीच में All India Fine Art and Craft Society में हो रही है in case आपकी miss हो गई है तो I will ensure कि अगली बार से मैं अपने YouTube चैनल में इसके बारे में upload जरूर करो तो दोस्तों आपको यह exhibition कैसी लगी प्लीज इसके बारे में मुझे comment box में लिखके जरूर बताईएगा और मैं पिछले कुछ दिनों से इस exhibition में बहुत बिजी थी जिस वज़े से मैं कोई craft का video अपलोड नहीं कर पा रही हूँ तो आप अपने views बताईए और यह जो background में पिछे आपको paintings दिख रही है यह चारों मेरी है आपको paintings कैसी लगी इसके बारे में मुझे जरूर बताईएगा So see you soon, bye bye and take care झारों में जरूर बताईएगा